बसंत पंचमी से पहले अवैद चाइनीज डोर बीचने वालों पर नकेल कसते हुए पुलिस कमिशनर के नेतरित्वों में जालंधर कमिशनर एट पुलिस ने अवैद चाइनीज डोर बीचने के आरोप में दो व्यक्तियों को गृफतार कर खुल 33 चाइनीज डोर के इसी की चलते पुलिस द्वारा ऐसे तत्वों के खिलाफ बड़ी कारवाई करते हुए भिविन स्थानों पर चापे मरी की गी ADCP ने कहा कि पुलिस को उस समय बड़ी सफलता मिली जब अजीत नगर में दुगल बेकरी नामक दुकान पर चापा मारा गया तो दुकान के अंदर से 30 चाइनीज डोर के गट्टू बरामत किये गए ADCP ने बताया कि पुलिस पार्टी ने तुरंत कारवाई करते हुए शेव कुमार पुत्र नंद किशोर निवासी अजीत नगर जालंदर को ग्रिफतार कर लिया है उन्होंने बताया कि अरोपी के खिलाव थाना रामामंडी जालंदर में मुकदमा नंबर 47 के तहत धारा 188 आईपी से दर्च करके आगे की कारवाई शुरू कर दिगी है जालंदर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट पर्चे रिजेस्टर कीतेजाँ ताओं जो लिदे जरी विक्री हो धौन्ट नो ठाल पाई जासके घा मलगा इस यस नूँ लेके दो व्यक्तियां विकार गितार ओ और वजन्हा को पारी मात्र less चाइना डोter ब्रामत की शीना इसे लड़ी देता है तह सी दो व्यक्तिया नों गिरफ्तार कीता है जिनना कोल ते ती जड़े गट्टू ने चाइना डोर दे वो रिकावर होए ने थाना रामामंडी दे विच आते थाना डिविजन नमबर आट ते विच दो एफ़े यार रेजिस्टर कीती हैं गई याने सो असी ये कारवई भी अलड़ी कर चुके हैं जड़े दो बेक्तिया नों गिफ्तार कीता है उना दे की नाम है किते दे रहन वाले ओके नहीं देर तो एक काम कर रहे हैं इक दा नाम जी दोशी शिवकुमार दुगल है जो की अजीत नगर रामामंडी दा रहन वाला है ये पा दे रेड की ती जिते जानु ये चाइना दोर दे जड़े गटूने वह रिकवर हो गे ते असी 188 देते है आईपीसी देते है ते ना कलाब परचे रेजिस्टर की ते ने पंजाब सरकार ने चाइना डोर दे होते पुरी तरना बैन लगाया था पुलिस पुलिस शक्ति कर दे अन दोर दोर दे होई धिकाय दे रही है पुलिस चे परचे बिच्टर कर रहे है बट हर एक व्यक्ति दी एक ने तिक जिम्म्हवरी बंड दिये है कि असी एदा बॉयकॉट करिए चाइनी जड़े चाइना दोर रहे है जड़ो उसी खरीद करनी बंद कर दांग तो ओविसली है कि जड़ा सेल करन वाला है उधी सेल भी बंद हो जाएगी